जब कोई बात भी गर जाए जब कोई मुश्किल पर जाए तुम देना साथ मेरा ओ हम नावा न कोई है न कोई था जिन्दगी में तुम्हारे सिवा तुम देना साथ मेरा ओ हम नावा नमस्ति दोस्तों कैसे हैं आप मैं सुजित कुमार इंकरडबल आईयस अकेडमी में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ आज का वीडियो जो है बहुत ही बड़ा काम का वीडियो है दोस्तों एक बात तु समझ जाईए कि अगर आप सिविल सर्विस्स की तैयारी के लिए सोच चुके हैं चाहे आप तेंथर सेंडookyंडर में हो और गेजिवेशन फर्स्ट्य यर सकेंड्ड यर थर्ड यम्फिर इंजिनिंग कॉलेज में रहो या मेडिकल कॉลेज में हो कहीं भी हो या फिर इस समय तयारी के लिए शुरू कर चुके हो ग्रेजुएशन कंपीट हो चुका है तो ऐसे में सबसी इंपोटेंट बात यह नहीं है कि प्रिलिफ्स कॉलिफाई किया जाए सबसी इंपोटेंट बात है कि लिखने आया जाए लिखना आना ही चाहिए anyhow क्यों कि लिखना जब तक आएगा नहीं, जब तक आप सीखिएगा नहीं, तब तक Civil Services की तैयारी जो है, वो हमेशा आपकी अधूरी रह जाएगी, अगर अभी तक ये बाते जब तक आपके दिमाग में जा रही है, और ये बात लग रही है कि सुजित सर, अभी भी मुझे लिखना नहीं आता है, तो सीधा सा मतलब है, आपने एक साल, दो साल, तीन साल, या चार साल, जो समय दिये Civil Services को, सब के सब वैर्थ हो गया, विकार हो गया, प्रिलिम्स भले आप साल, दो साल से पास कर रहे हैं, अगर मेंस नहीं पास किये हैं, तो सीधा एक कुद देश है, और पू तैयारी कियो, और यहां चाहिए SDM बनने वाली तैयारी, तो इसके लिए Answer Writing जरूरी है, अभी से ही, जहां हो, जिस पे हो, जो पढ़ते हो, उसको लिखना शुरू कर दो, तब तो काम बन जाएगा, जिस साल, जिस बार, जिस समय, Civil Services में आओगे, पर्थम परियास में ही रि बात ना करूँगा, इस फिल्ड में मत आओ, सेलेक्शन आपका जीरो बटे सा नाटा हो जाएगा, सच बात है, खड़ भी है, लेकि दिल की बात है, ये बात आप माल लो, अगर आप में बदलाव करना है, नहीं सुजीसर नहीं आता था, लेकि कोशिस कर सकता हूँ, तो most welcome ह आप आ सकते हैं या पर, ये ही बात है, जो कि आपको समझाना जरूरी है, आज का जो हमारा topic चलेगा, वो चलेगा answer writing कैसे लिखें, यानि कि 7 दिन में answer writing लिखना कैसे सिखें, इसी को हम आपको सिखाएंगे, मातर 7 दिन में, छोड़ो न 10 दिन, 21 दिन, 15 दिन, 7 दिन में, मात साथ दिन में, आपको answer writing लिखना आसानी समसिखा देंगे, लेकिन आप सीखने के लिए तयार रहिएगा, तो इससे पहले दोस्तों, आपको मैं बता दूँ, कि हमारा संस्था स्चूर सक्सेस में, foundation batch अस्टार्ट हो गया है, optional batch अस्टार्ट हो गया, सारे optional अस्टार्ट है, history option भी अस्टार्ट है, उसमें मैं खुदी क्लास लेता हूँ, अगर आपका history option है, तो आप हमारी संस्था आ सकते हैं, और अगर किसी और information की ज़रत हो, तो 933-47-10-148 पे आप किसी भी वक्त message या फिर call कर सकते हैं, 10 से 4, 7 साथ साथ में जो हैं, ओलंपियार टेस्रीज 8 तारी से launch हो रहा है, तो आप हमारी दोनों ब्रांच में जूर सकते हैं, कहीं भी, या तो दिनकर गोलंबर, या फिर खजांची रोड, दोनों जगा हमारी ब्रांच हैं, कहीं भी आप जूर जाईए, जहां आपको नजदीक लगे, वहीं हमसे बात क लेकिन जब लिखने की बारी वास्तविक्ताम आती है, तो हालत खराब हो जाती है, सुईसर्ट पढ़ सकता हूँ, बोल सकता हूँ, लेकिन लिखने बक्त जब बैठता हूँ, तो कोई सब्धी दिमाग में नहीं आता है, सुन हो जाता है, सुन होने का यहीं मतलब है, सीधा guideline कोई करने बाला नहीं है बस इसी वज़ा से आपके पास में सब्द नहीं आ पाते हैं और आप लिख नहीं पाते हैं answer writing कैसे लिखे हैं और कहां से शुरुबात करें जब मेरे पास कोई बच्चा आता है कि सुजी सर answer writing नहीं आता है क्या किया जाए हम करते हैं सुजी सर पे लिखो लिख सीधा समत्लब एकदम रियल वाली बात आपसे बात करूँगा इस वीडियो में हम पे लिख लिखो पापा पे लिख लिखो दस ही लाइन लिखो छोड़ो ने सो लाइन दस लाइन लिखो मम्मी पे लिखो अपने गाउं पे लिखो गाई पे लिखो अपने खुदा पे लिखो सच बता रहा हूँ और लिखते लिखते एक बार बस आदत तो हो जाए उसके बाद तो हम जो चाहेंगे वो लिखबा लेंगे आपसे बस एक बार आदत तो बढ़ जाएं और यही आदत आप लिखना नहीं चाहते है क्योंकि आपके दिमाग में रहता है पता ना कैसा लिखूंगा, कैसा होगा सुजी सर कॉपी चेक करेंगे तो पता ना कोमेंट में क्या-क्या बोलेंगे अरे भूल जाओ क्योंकि हर नया काम की जो सुरुवात होती है वो सबसे बेकार से होती है और उसका अंत जो है सबसे बहतरीन होता है बस अंतर इतना है कि उसमें आपको लगे रहना है यकीन मानो आपका बेस्ट हो जाएगा तो आप आज से अभी से जैसे ही वीडियो देख लिए अब लिखना सुरू कर दिए कुछ भी कुछ भी आप अपने पीछे के लाइब गिर्जवेसन बारी लाइब के बारे में कुछ लिखिए लिखिए तो सही अच्छा बुरा छोड़ दीजिए वो आपके बस के बाहर की बात है लिखना आपके बस में है बस लिखिए देखिए आपका कमाल हो जाएगा फिर ये कोशन ही आपकी जिन्दगिम कभी ने आएगा कि एंसर आइटिंग कैसे लिखे है और कहां से सुरुवात करें जहां से दिल करें वही से सुरुवात करो जब जागो तब सभेरा सीधा सा मतलब है कहां तो कोई बताएगा भी नहीं जो चीज आप पढ़े हो आज कोई इडूटूरियल पढ़े ठीक है पढ़ लिए अब उसके बारे में दस ही लाए लिखो ना मत ज़्यादा लिखने के कोशिस करो क्योंकि ज़्यादा लिखने के चक्कर में कुछ भी अच्छा आउटपुट नहीं हो पाएगा कम लिखो बहतरीन लिखो सामने वाली की धरकन को हिला कर रख दो क्या कमाल का लिखा है और यकीन मानो आज 10 लाइन अगले सबता आप 15 लाइन और देखते देखते महीनों दिन में इतना भैतरीन लिखोगे कि आप सब्दों से खेलना सिख लोगे और जिस दिन खेलना आ गया उस दिन आप एंसर राइटिंग के तो पारंगत हो गये और यही चीज मैं बच्चों को सिखाता हूँ और यही चीज आज आपको भी सिखा रहा हूँ अब करना तुस रू किजिए कितने पेज में लिखे हैं कितने सब्दों में लिखे हैं और कितने समय में लिखे हैं यह तीनों यच्च कोशन है बच्चे समझी नहीं पा रहे हैं जितने भी PCS से जितने भी जो हैं भी जो भी एक्जाम देते जिन में में भी में इसका एक ही सीदा सोंदे कितने पेज में लिखे हैं जब पेज की बात आती है तो सबसे पहले तो ये सोचना है कि आपके पास में total कितने पेज दिया जगया है total number of pages कितना है पहला समझे माल लिजे कि total number of pages जो है आपको 36 pages दिया गया है fourth example, समझे मेरी बात को किसी भी आयोग में, कोई भी इंडिया के किसी भी pieces में 36 pages दिया गया है दूसरा, ये पता किजी इसमें लिखना कितना question है तो पता चला, इसमें 6 question लिखना है तीसरा लिखना कितने देर में है तो पता चला, 3 घंटे में लिखना है 3 घंटे को अगर मिनट में convert किया जाए तो 180 मिनट क्लियर है लिखना कितना question है 6 question है कितने देरी में, 180 मिनट में 6 को 180 से डिवाइट कर दोगे तो निकल के आएगा 30 मिनट यानि कि पर टेक कोश्चन पर आपको 30 मिनट टाइम देना है निकल के आ गया आपके पास में रखा हुआ है मेरी तो ज़रुरत में नहीं आपको तो ये तो कनफर्म हो गया कितने समय में लिखें तो 30 मिनट में लिखें बाकी अलग-अलग PCS में अलग-अलग टाइमिंग होता है दूसरा कितने सब्दों में लिखें आप पता करो कितने नमबर का कोश्चन अगर 4th example 36 नमबर का कोश्चन है 36 नमबर का है ज्यादा लिख देंगे, तो क्या दिक्कत है, दिक्कत कुछ भी नहीं है, अगले कोशन की वाट लगने वाली है, क्योंकि उसका भी time limited है, और कोई दिक्कत नहीं है, आप लिखो ने 500, 600 में लिख दो, उससे कोई फरक नहीं पड़ता है, अगला कोशन आप उतना नहीं दे पा है, number of pages कितना होना चाहिए, total page जो हमारे पास 36 है, और हमारे पास total question 6 है, तो सीधा सा मतलब है कि कम से कम 32 से 34 page तक तो anyhow लिखना होगा आपको, ऐसे अगर देखा जाए, तो 5 page आप मान के चलिए, कि 5 से ज़्यादा चलिए कि कम तो किसी भी आलत में नहीं जाना चाहिए, लेक कि कहानी रुपी, a story type से मतलिक दीजिएगा, बरना average marking से कोई नहीं रोखेगा, ये भी clear हो गया, ऐसे ही आपको करना होगा, तब आपको जो मजा आएगा लिखने में, गजब का मजा आएगा, ये चीज़ जानना बहत जरूरी है, तीसरा question, handwriting, अच्छा लिखना जरूरी है स अगर, एकदम नहीं जरूरी है अच्छा लगना, क्योंकि उस time में, पेन इतना तेजी से चलता है, कि मानो बस आग नहीं लगती है, बाकि सारी दूर्दसा निकलती है पेन की, सारी दूर्दसा, इस time में, मैं ये भी नहीं कर आँँ कि मोती जैसा handwriting होना चाहिए, लेकिन हा, handwriting ऐसा होना चाहिए, कि आप जो लिखे हो, वो किसी भी व्यक्ति को आपकी कोपी अगर सुपूर्द किया जाए, तो कम से कम आसानी से पढ़ लिया जाए, बिना चसमा लगाए हुए, और इतना सामने बाला आपसे deserve करता है, और उतना आपको करना होगा, अब ऐसा नहीं है, कि हरपा कालीन, handwriting लिख कर दे दीजेगा, मैं चेकी नहीं करूँगा, आग खड़ाब हो जाती है, कौन देखे हो, average मार के उठा कर फेको, तो याद रखेगा, handwriting बहुत बड़ा मायने रखता है, मोती जीसा handwriting होना जरूरी नहीं है, उससे कुछ परभाव नहीं परने बाला सा आगता है, कि आप मत पूछो क्या होता है, एक बार मेंस देखो तो देख लो, लेकिन, answer writing में, जब लिखने बैठ रहे हो, तो ऐसा जरूर लिखिये, कि कोई भी वेक्ति आपकी कोपी को आसानी से, चेक कर दे, बस, ये complete है, क्योंकि ये भी बहुत, ज्यादा लोगों के है, अगर हरपा कालीन, hand writing, तो modern handwriting कर सकते है, बस एक बार शुरुवात तो किजिए, next, SDM बाला answer writing में, क्या-क्या होता है, जो topper बनते है, उनके answer में, क्या-क्या मिला होता है, हम देखते हैं, कोपी पढ़ते हैं, सुनते हैं, लेकि कभी उसको समझ नहीं पाते हैं, क्या-क् कर पाते हैं, जानते भी हैं, समझते भी हैं, लेकि फिर भी उसको यूज क्यों नहीं करते हैं, आज आज आपको यूज कर बाते हैं, क्यों यूज कैसे किया जाएं, सबसे पहले भूमिका, ये सबसे important है, इसके बिना तो सबकुछ अदूरा है, जिसको introduction भी का जाता है, एक उसे ज़्यादा attractive हो, जो सामने वाला जब पढ़े ने copy, तो कहना पढ़ जा उसे, बस इसी copy की तो तलास के लिए हम इतने देर से बैटके copy चेक कर रहे थे, यानि introduction जो है, पूरे के पूरे question को sum up करके डालिएगा, जो question वो पूछा जा रहा है, उसको सब को sum up करके रहा सुजी सर, कोई question को ले के हम लोग को समझाईए, तो ज़्यादा बेटर होगा, तो आप से वादा करता हूँ, कि आज के बाद, एक वीडियो बनाऊंगा, जो हमारे class के बच्चे होंगे, जो वो लिखेंगे, उनकी copy को आपके सामने, हर दिन कोसिस करूँगा, एक लाक पांच लाइन में, चार से पांच, छे तो गलती से मत बढ़ाइएगा, कभी नहीं बढ़ाइएगा, पांच जाते जाते उसको फूल स्रॉप एन िहाया करना होगाım को, बस पांच लाइन, पांच लाइन में ही, वो सारी बातें कहते नहीं है, जो मांग डिमांड कर रहा को उसको लिखना है, और वो भी जब लिखना शुरू कीजिएगा, तो पैरागर आपको चेंज करके लिखेगा, यह चीज़ जरूर ध्यान रखेगा, जो भी कोश्चन में दिया जा रहा है, उस कोश्चन को बोडी पार्ट में लिखना शुरू कर दीजिए, जैसे ही बोडी पा आर्थिक कारण, समाजिक कारण, साश्कृतिक कारण, धार्मिक कारण, भोगोलिक कारण, तो सारे जो कारण हैं आप फूर्मिटिक में लिखिए, फूर्द एक्जांपल इस तरीके से, इसके राजनितिक कारण, इसके आर्थिक कारण, इसके समाजिक कारण, इसके धार्मिक कारण, इस तरीके से लिख दीजिए, और इस तरीके से लिखने के बाद, उसके बाद एक एक को लिखे, मान लिजे धार्मिक कारण, धार्मिक कारण लिखे, अब जो धार्मिक कारण लिख रहे हैं, उसके बाद फिर से फोर्मेटिक बनाई है, धार्मिक भी फोर्मेटिक बना है, ये सारी पांट को बताईए, उसके बाद आप point wise answer लिखे, story by मत लिखे, कभी मत लिखे, अगर टौपर बनना है तो, कहानी लिखना बंद कर दिजिए, गया वक्त कहानी का, आप point wise लिखे, यकीन मानिए, आपका selection और अगर आपने एस्टोरी बाइल लिखना सुरू किया तो खिल खतम हो जाएगा चौपट हो जाएगा क्योंकि एक्जामनर को खुद ही लगता है बस यह स्टोरी बात बनाना जानता है आता वाता इसको कुछ भी नहीं है इसलिए फोर्मेiness लिखिये फोर्मेटिंग में जब लिखिये तो कई जगह ज़ो है ऐसा आएगा जहां पर दिमांड करेंगा बिहार की बिरुद्जगारी दर कितनी है महलाओं के साथ चर्था परतीसत कितना है ये जो अपडेट कुछ-कुछ डाटा है उसको दिमाग में रखना और उसको फटाक से यूज करना है और साइड में बता देना है कब का ये डाटा है 2001 का है, 2011 का है या 2021 का है वो डाटा जरूर साइड में लिख दिजिए इससे क्या होगा आपकी एंसर राइटिंग में चार चान लग जाएगी जब ये लिखी रहे हो तो जहां पे ज़रुरत पड़े जैसे चंपारन आंदोलन लिख रहे है माहत्मा गांदी के नितुत में तो वहाँ पे थोड़ा सा चंपारन का मेब बना दीजिए मानचित्र थोड़ा सा मेब बना दीजिए मोटा मूटी बिहार का मेब को अपको ध्यान रखना है और उसी का अंदर सेंटर में डाल दीजिए जहां पे चंपारन है चंपारन क्लिक कीजिए, वहां लिख दीजिए, चंपारन मुझबपरपुर, तो मुझबपरपुर लखी सराए, तो लखी सराए जहां जो घटना हैं, उसको इंडिकेट करके लिख दीजिए, बस इतना सा काम कीजिए ज्यादा करने की कोई जोड़त नहीं है औरों से आपका इंसर अलग होगा, जब तक औरों से आपका इंसर अलग नहीं होगा, तब तक नमर आप उठा नहीं सकते हैं आपकी आउकाद की बाहर की बात है और ये काभिलियत आपके अंदर है, आप बस यूज नहीं करते हैं, क्यों? क्योंकि कोई बताने वाल आपको नहीं है आज से अभी से इस खुबसूरत राज से ही आप सुरू कर दिजे लिखना, देखिए आपका क्या होता है तुरत परिवर्तन हो जाएगा और तब लगेगा कि अब सिविल सर्विसेज की रियल में तैयारी हो रही है जब तक यह नहीं होगा तब तक मन भी नहीं लगेगा, उदास भी रहेगा और इधर उदर की बातें दिमाग में दौरते रहेगी नेक्स से फुलो चार्ट फुलो चार्ट बनाना ज़रूरी है जैसे जो हम आपको बताए कि फुलो चार्ट आप किस तरीके से बनाते हैं इसका डिजाइन तो थोड़ा सा नीचे देख लीजीगा एक तो इस तरीके से भी है, कारण लिख दीजिए इसके राजनितिक कारण, इसके आर्थी कारण इसके समाजी कारण, इसके दार्मिक कारण, इसके सिक्षा, चिकित्सा ये सब इस टाइब से बनाईए दूसरा जो है, ये वाला देखिए इस टाइब का डिजाइन भी बना सकते हैं कारण देखे, इस पे सारे पॉइंट को लिखे राजनितिक कारण, आर्थिक कारण, समाजी, कारण, सांस्कृतिक कारण सारे कारण को लिखे और ज्यादा कारण हो तो इस वाला डाइग्राम का यूज कीजिए कॉपी में, मज़ा आ जाएगा, चेक करने वाले का और एक जो है इस टाइब का फोर्मेटिंग बनाईए इसका राजनितिक, आर्थिक समाजी, जो कि हम आपको बताते हैं इस टैप से, आपको जो भी आता है उस टैप से फ्लोचाट बनाईए दिखें मज़ा आ जाएगा आपको जो इस पर बढ़िया लगता उसको यूज़ कीजिए, हमेशा यूज़ कीजिए तीसरा यहां के बाद मध्यमार्ग अपना ये एंसर लिखने में कई बार ऐसे कोश्चन भी आ जाते हैं फोर्द एक्जामपर, अठाइसो संताबन के कारन और परिनामों की समिक्छा कीजिए ऐसे कंडिशन में क्या होते हैं बच्चे क्या काम करते हैं कोशिस करते हैं कि कारन को ही तीन पेज पहुचा देते हैं चार पेज पहुचा देते हैं और परिनाम को एक पेज में समप करते हैं कभी नहीं, मध्यमार्ग हमेशा मध्यमार्ग ध्यान रखेगा, जब भी कारण परिनामाई मध्यमार, बीच का रास्ता, दोनों को बराबर वेट दीजिए और ये बहुत इंपोर्टेंट है, ये कोई नहीं बताएगा बारी की बाली बातें और ये आप सीक लिजिए, जहां भी कारण परिनाम रहे, तो ऐसे कंडिशन में जब भी कोईचन के एक से अधिक पाठ हुए अभी दो पाठ की बात कर रहा हूँ, कहीं तीन पाठ होगा, तो तीन पाठ में डिसाइड करना है लिखना आपको पाठ ही पेज है, और इसी पाठ ही पेज को तीन पार्ट में डिवाइड कर लेना, उतना ही में आपको समप कर देना खेल खतम कर देना, आगे एक दम नहीं बढ़ाना, किसी को जादा और कम कीजिएगा, तो सामने बाला, मेरे ही जैसा एक्जामनर बैठा हुआ, जो आपकी कोपी चेक कर रहा है वो समझ जाएगा, इसको कारण अच्छे सी याद है, परिणाम अच्छे सी याद नहीं है, तो रहत एबरेज मार्किंग डाल देगा क्या फायदा इसा परने से और इसा लिखने से, जो आपको दिला दे, और फिर बढ़्णाम सब्जेक्ट हो यह subject में, इसे average marking आता है, आप करके ही तो आ रहे हो, अब आप जिसको बंदाम देना है, बंद देते रहो, तो याद रखेगा, मध्यमार्क, जब भी कारण पढ़िना, आप दोसे, एक से अधिक पार्ट में question पुछ रहा है, तो आपको उसी के according divide करके ही, आपको लिखना होग answer, पहले दिमाग में बना लेना है, और finally last जो है, निसकर्स, पूरा, जितनी भी आपने answer लिखे हैं, उसका conclusion निकालके, डाल दीजिए, और वहाँ से फटक से बाहर निकल जाएए, यह आपका पूरा का पूरा complete answer writing हुआ, यह एक ऐसा answer writing है, जिसको others answer writing भी कर सकते हैं, जीरो से लेके higher level तक आपका answer writing हो जाएगा, अगर इस तरीके से लिखना आज अभी इसी वक्त से शुरू कर दिये, तो यकीन मानिए, कि दस दिन में, आप सब्दों से खेलना शिक लिजिएगा, आप खुदी खेलिएगा, मुझे मेरी ज़रुद में नहीं पड़ेगी आप और सबसे लास्ट बात जो है, डेली बीना इतवार के कम से कम तीन answer writing लिखे, तीन, तीन, कम से कम, तीन में क्या, दो option, एक GS, मैं तो कहूंगा चार लिखे, दो option का लिखे, paper 1, paper 2 का, और 2 GS 1, और GS 2 का, चार बीना इतवार के, कुछ भी लिखे, दसी लान लिखो न, करू तो शुरू, चार बीना इतवार के, बीना कुछ समझे हुए, एक पागलपन लाइए, और जिस दिन पागलपन घुस गया, अंदर, उस दिन सब्द आप से खेलेंगे, और आप सब्दों से खेलेंगे, चलिए दोस्तों, फिर किसी नेक्स वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार